मजा नहीं आ रहा है।
दोस्तों, Gyanvapi Case, ज्ञानवापी में शिवलिंग है या फव्वारा, जानिए विवाद पर क्या कहते हैं हमारे इतिहासकार। Gyanvapi Case, यह मामला अदालत की चौखट पर है, लेकिन इस विवाद को इतिहासकार और इतिहासकारों के नज़रिए से देखने को की भी ज़रूरत है। इसलिए ज्ञानवापी प्रकरण पर इतिहास की रोशनी डालने के लिए हमने जाने माने इतिहासकार और इंडोलॉजिस्ट ललित मिश्रा से बातचीत करके आप उसके जो अंश है मैं आपको बता रहा हूँ। इन दिनों वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद का मुद्दा देश भर में छाया हुआ है। ज्ञानवापी को लेकर उठे विवाद पर अलग-अलग पक्षों के अलग-अलग तर्क हैं। कोई इसे सांस्कृतिक विरासत मानता है तो कोई इसे धार्मिक स्थल। ज्ञानवापी के भीतर अदालत के आदेश के पर सील किए गए शिला को हिंदू पक्ष शिवलिंग मान रहा है तो मुस्लिम पक्ष उसे फव्वारा करार दे रहा है। मामला अदालत की चौखट पर है, लेकिन इस विवाद में इतिहासकारों, इतिहास और इतिहासकारों के नजरिए से देखने की भी जरूरत है। ज्ञानवापी का उल्लेख पहली बार कब हुआ था? ज्ञानवापी यानी ज्ञान देने वाली वाला कुआं। यूं तो इसका जिक्र पुराणों में है, लेकिन आधुनिक लेखों लेख जो इस पर मौजूद हैं वह 16वीं शताब्दी महाराष्ट्र के दत्तात्रेय समाज द्वारा लिखे गए किताबों से में ज्ञानवापी का जिक्र आता है। इतिहासकार ललित मिश्रा कहते हैं कि ज्ञानवापी प्राचीन काल के विश्वेश्वर मंदिर का एक अंश था जिसका जिक्र स्कंद पुराण में किया जाता है, लेकिन हमारे पास इसका नवीनतम उल्लेख भी उपलब्ध है क्योंकि 16वीं शताब्दी में भी के लिए गुरु ग्रंथ चरित्र में हुआ था, क्यों जो कि महाराष्ट्र के दत्तात्रेय संप्रदाय के सन्यासियों द्वारा लिखा गया था। उसमें ज्ञानवापी में किए गए स्नान और उसके उपरांत मंदिर में जाकर भगवान के दर्शन करने के उल्लेख हैं। गुरु चरित्र का श्लोक नंबर 57 कहता है, ज्ञानवापी करी स्नान नंदवाद का स्वर एचोन तारका स्वर पूजोन पुणे जावे मांग तुमा। ये गुरु चरित्र का श्लोक है। ये किसी शायद और भाषा में, हिंदी में ना करके किसी और भाषा में, इसलिए पढ़ने में थोड़ा अटपटा सा लग रहा है। ज्ञान यानी पौराणिक कथाओं का के अलावा 16वीं शताब्दी में दत्तात्रेय संप्रदाय ने जो ग्रंथ लिखा उसमें ज्ञानवापी का जिक्र है, लेकिन इसका उल्लेख मुगलिया सल्तनत में भी पाया गया है। मसीर ए आलमगिरी ही किताब जिसमें अंग्रेज औरंगजेब द्वारा जारी किए गए तमाम फरमान दर्ज किए हैं। सोलह सौ अट्ठावन से लेकर 1700वीं सदी तक के तमाम औरंगजेब के आदेशों का समावेशित किया करता है। इस किताब में अंग्रेज औरंगजेब के आदेशों का क्रोनोलॉजिकल रिकॉर्ड है। इतिहासकार ललित मिश्रा इस किताब के हवाले से बताते हैं कि 16वीं सदी में औरंगजेब 8 अप्रैल सोलह सौ उनहत्तर को मुगल सियासत से दट्टा और मुल्तान, जो कि इस समय पाकिस्तान में है, बनारस के तमाम मंदिरों को ध्वस्त करने का आदेश दिया। औरंगज़ेब का यह फरमान मसीर ए आलम में दस्तावेज़ किया गया। इतिहासकार बताते हैं कि इस किताब के में आगे ज़िक्र है कि 2 जून सोलह को औरंगज़ेब की सभा में उसे यह जानकारी दी गई कि फरमान पर अमल किया जा चुका है, यानी दट्टा, मुल्तान और बनारस के मंदिरों को ध्वस्त किया जा चुका है, यानी दो महीने के भीतर औरंगज़ेब के आदेश की तामील की गई, लेकिन मंदिरों को ध्वस्त कर दिया गया था, जिसका ज़िक्र नवीनतम मुगल इतिहास में दर्ज है। लेकिन इतिहासकार मानते हैं कि मस्जिद का निर्माण कब हुआ, इसकी जानकारी इतिहास में दर्ज नहीं है। ज्ञानवापी में शिवलिंग है या फव्वारा? इंडोलॉजिस्ट ललित मिश्रा बताते हैं कि यह समझना बहुत मुश्किल नहीं है, क्योंकि मुगल काल में जितने मुगल गार्डन बनाए गए जो आज भी भारत में मौजूद है, उसमें सफदरगंज मकबरे में एक मुगल फव्वारा मज़बूत मौजूद है जो 1780 के दौरान बना है, बनी है, जो कि फंक्शनल था। अगर हमारे विशेषज्ञ चाहें तो एएसआई के लोग चाहें तो सफदरगंज फव्वारे और ज्ञानवापी में जो शिवलिंग प्राप्त हुआ है उन दोनों को कंपैरेटिव एनालिसिस किया जा सकता है और ऐसे में निष्कर्ष पर पहुंचना कठिन नहीं होगा। इसीलिए कार्य कार्य मानते हैं कि इस बात के सबूत नहीं है कि जब ज्ञानवापी मंदिर को नष्ट किया गया तो शिवलिंग को बचाने की कोशिश की गई होगी, लेकिन संस्थान स्थानों में यह जरूर माना जाता है कि उस समय पंडितों ने शिवलिंग को बचाने के लिए उसे कहीं छुपा दिया था, लेकिन उसे कहाँ छुपाया था इसका कोई ऐतिहासिक दस्तावेजी उल्लेख मौजूद नहीं है। ललित मिश्रा ये भी कहते हैं कि ज्ञानवापी में कोई फव्वारा था, इसके लिए भी कोई ऐतिहासिक प्रमाण मौजूद नहीं है। अगर यह 40 से 50 साल पहले भी फव्वारा फंक्शनल था तो उससे संबंधित फोटो या दस्तावेज मौजूद नहीं है, इसलिए फव्वारे के सवाल पर अब भी सवाल खड़ा हुआ है। लेकिन उन आ, के मुताबिक शिवलिंग को बचाने का प्रयत्न किया गया था जो कि अभी प्राप्त हुआ, लेकिन शिवलिंग को कहाँ रखा गया था, वह उस स्थान पर कैसे पहुंचा, यह सिलसिला अब भी अज्ञात है। लेकिन इस पर हमें सरकमटेंशियल एविडेंस की स्वीकार करना चाहिए। तो शिवलिंग मानने का आधार क्या है, हम आपको यहाँ बताना चाहते हैं कि इतिहासकार ललित मिश्रा ने कहा कि जब मैंने मंदिर का भ्रमण किया और उस भ्रमण के दौरान देखा कि नंदी की प्रतिमा वर्तमान शिव द्वार की तरफ नहीं है, तो जो कि एक आश्चर्य का विषय है। तब मैंने तत्कालीन पंडितों से पूछा कि आखिर यह निर्माण कैसे हुआ, जहां मंदिर कहीं और मूर्ति कहीं देखी जा रही है, जो एक अपवाद है। एक लॉजिकल कंक्लूजन यह हो सकता है कि संभवतः जिस तरफ नंदी का मुख हो उसी तरफ प्राचीनतम विश्वेश्वर मंदिर हुआ करता था। फिलहाल मस्जिद मौजूद, वहाँ पर फिलहाल मस्जिद मौजूद है।
शाबाश बेटा।
बहुत बढ़िया।
इसी तरह वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और मिलते हैं आपसे नए वीडियो में फिर से एक नए जोश के साथ, नए जानकारी के साथ। नमस्कार।